Hello Friends, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं आलू गोभी की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एकदम नई रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इतना ज़्यादा टेस्टी बनेगा कि बच्चे हों या बड़े, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और बार-बार ऐसे ही बनाने पर मजबूर करेंगे और आपका तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हम तीन मीडियम साइज़ का आलू लिए हैं और इनको छील करके इस तरह से देखिए कट कर लिए हैं, ना तो ज़्यादा मोटा ना ही ज़्यादा पतला, आप देख सकते हैं। और अच्छे से धो करके एक होल वाले थाली में रख लिए हैं। गोभी को भी हम मीडियम में ही कट किए हैं, ना तो ज़्यादा बड़ा ना ही ज़्यादा छोटा। आप देख सकते हैं आधे साइड में आलू और आधे साइड में गोभी रख लिए हैं। इनको हम होल वाले थाली में इसलिए रखे हैं ताकि हम भाप में इनको दो तीन मिनट पकाएंगे ताकि गोभी का जो भी स्मेल है ख़त्म हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, भगोने में हम पानी रख दिए हैं और पानी उबल गया है। अब इसके ऊपर हम लोग आलू गोभी रखेंगे। भाप में पका देने से पानी अंदर भी नहीं जाएगा और आलू गोभी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इनको दो तीन मिनट तक हम पका लेते हैं। दो तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं आलू गोभी थोड़े थोड़े कुक हो चुके हैं। तो बस इतना ही पकाना हमको। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। मसालों के लिए हमें चाहिए एक बड़ा चम्मच कटे हुए अदरक के टुकड़े, दस छीली हुई लहसुन की कलियां, तीन हरी मिर्च, आधा छोटा चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च। अब इन सारे मसालों को मिक्सर ग्राइंडर के जार में डालेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। अब इन सारे मसालों को पीस लेंगे और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो देखिए मसाले पीस चुके हैं और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार है। चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे, गैस ऑन कर लेंगे, उसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल और तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब उसमें ऐड करेंगे भाप किए हुए गोभी और गोभी को मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। और फ्राई करते समय देखिए इस तरह से बार-बार चलाते रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, गोभी फ्राई हो गए हैं। गोभी फ्राई कर देने से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है सब्जी, तो इसलिए गोभी को ज़रूर फ्राई करें। अब हम इनको एक बर्तन में निकाल लेंगे। उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डालेंगे और गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब उसमें ऐड करेंगे भाप किए हुए आलू और आलू को भी मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही फ्राई कर लेंगे और फ्राई करते समय इस तरह से बार-बार चलाते रहेंगे। तो देखिए आलू भी फ्राई हो गए हैं। अब इनको भी हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके पास टाइम कम हो तो आलू गोभी को एक ही साथ फ्राई कर सकते हैं। अब उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डालेंगे और गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब उसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच पचफोरन, यानी पाँच मसालों का मिश्रण। पचफोरन जब चटक जाएगा तब उसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। और फ्राई करते समय देखिए इस तरह से बार-बार चलाते रहेंगे, तो ऐसे ही ना छोड़ दें, नहीं तो प्याज एक ही तरफ जल जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज फ्राई हो गए हैं। अब हम गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे पीसे हुए मसाले जो हम लोग पीस करके रखे थे और मिक्सर ग्राइंडर के जार में थोड़ा सा पानी डाल करके धो लेंगे और डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इन सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर 10 मिनट तक भूनेंगे और भूनते समय इस तरह से बार बार चलाते रहेंगे। जितने अच्छे से मसाले भुने रहेंगे उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी आलू गोभी की सब्जी। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए आलू, फ्राई किए हुए गोभी और एक टमाटर, इस तरह से देखिए मोटा कटा हुआ। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मसालों में मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ कटोरी पानी और इन सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और ढक्कन लगा करके पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे और बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी टेस्टी आलू गोभी की सब्जी बन के रेडी है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी, इस प्रोसेस से बनाएं। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती। आलू गोभी की सब्जी में धनिया की पत्ती ज़रूर डालें क्योंकि फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी सब्जी बन के रेडी है। तो इस तरह से ट्राई ज़रूर करें। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आलू गोभी की सब्जी बनाएं, खाएं, खिलाएं, बच्चे हों या बड़े, सब कोई तारीफ़ करेंगे और बार-बार ऐसे ही बनाने पर मजबूर करेंगे। तो अगर रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।